हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है, यहाँ पे जाके मेरे real analysis के जो वीडियोस हैं जो मैं अभी तक अपलोड कर चुका हूँ वो सब आप देख सकते हैं। इससे पहले मैंने कंटिन्यूटी का जो वीडियो है वो भी अपलोड किया, क्योंकि कंटिन्यूटी समझ में आएगा तो आपको डिसकंटिन्यूटी भी समझ में आएगा। तो डिसकंटिन्यूटी क्या है और कितने टाइप की डिसकंटिन्यूटी होती है और कैसे हम पता करेंगे कि यहाँ पे कौन से टाइप की डिसकंटिन्यूटी है, राइट। सो देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे डिसकंटिन्यूटी का जो मतलब होता है वो क्या होता है, अल्टीमेटली ये होता है कि कोई फंक्शन अगर कंटिन्यूअस नहीं है तो वो यहाँ पे क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा, राइट। तो if f x is continuous at a point of its domain, then fx is said to be the not continuous, means fx is not continuous, right? Not continuous at a point of its domain, then fx is said to be discontinuous at that point, right? अब types of discontinuity में सबसे पहले जो आती है वो आती है रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी, है ना। अब रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी का मतलब क्या होता है कि लिमिट तो एग्जिस्ट कर जाए। स्टूडेंट मैंने आपको बता दूं कि डिसकंटिन्यूटी पे जो मेरा वीडियो है वो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं, वो आईटेप पे जाके देख लीजिए तो आपको डिसकंटिन्यूटी समझ में आएगा, क्योंकि पहले कंटिन्यूटी की डेफिनेशन आनी चाहिए ना। तो कंटिन्यूटी की डेफिनेशन ये होती है कि अगर बाई चांस कोई फंक्शन है उसकी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है और पॉइंट पर उसकी फंक्शन की वैल्यू बराबर है जिस पॉइंट पर हम कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं, अगर ये दोनों बराबर है तो फंक्शन कंटिन्यूस होता है। पर रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी क्या होती है कि फंक्शन की लिमिट तो एग्जिस्ट कर रही है पर पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू उसके बराबर नहीं, लिमिट के बराबर नहीं, राइट। तो ऐसे जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी होती है। फॉर एग्जांपल जैसे देखा f x is equal to sine x by a upon x minus a, x minus a upon x minus a, where x is not equal to a and x is equal to zero, x is equal to a पे ये जीरो दे रखा है, राइट। अब आप यहाँ पे इसकी लिमिट चेक करेंगे तो इसमें हम जानते हैं इसकी लिमिट चेक करेंगे तो आप देख रहे हो जीरो बाय जीरो आर, जैसे ये रखेंगे तो साइन जीरो जीरो होता है और जीरो जीरो बाय जीरो, तो जब भी जीरो बाय जीरो होता है तो हम डीएल हॉस्पिटल यूज करते हैं। तो साइन का डिफरेंशिएशन हमारे पास कॉस एक्स माइनस ए होगा और इसका वन होगा। हम वापस जीरो रखें तो कॉस जीरो वन होता है, तो हमारे पास इसकी वैल्यू वन आ रही है। तो आप देख रहे हो इसकी लिमिट की वैल्यू वन आ रही है पर पॉइंट पर इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है। इसलिए यहाँ पे क्या होगा, रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी होगी। रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी का मतलब ये होता है कि अगर इस फंक्शन को हम रिडिफाइन कर दे, है ना, मतलब कहने का ये हुआ कि अगर यहाँ पे मैं जीरो की जगह वन रख दूं, बाई चांस वन रख दूं, तो फंक्शन क्या हो जाएगा मेरा, कंटिन्यूअस हो जाएगा। तो जब भी ऐसा कोई फंक्शन होता है जहां पर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है पर पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं है, तो such type of discontinuity is known as removable discontinuity. मतलब हम यहाँ पे फंक्शन को रिडिफाइन करके उसकी कंटिन्यूटी को रिमूव कर सकते, मतलब डिसकंटिन्यूटी को रिमूव कर सकते हैं, right. So this this type of discontinuity is known as removable discontinuity, right. आगे बढ़ते हैं।
सुन, यहाँ पे वही मैंने बताया कि लिमिट एग्जिस्ट करी पर पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं है। So such type of discontinuity is known as removable discontinuity, right. Second देखेंगे discontinuity of a first kind. First kind क्या होता है इसमें लिमिट हमारे पास एग्जिस्ट तो करेगी but left hand limit right hand limit के बराबर ना हो। अगर लिमिट एग्जिस्ट करे और right hand limit left hand limit के बराबर, मतलब एग्जिस्ट कौन सी करेगी, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड एग्जिस्ट करेगी, राइट, पर दोनों बराबर नहीं होगी। अगर दोनों बराबर हो जाए तो लिमिट एग्जिस्ट कर जाएगी, गेटिंग my point. तो left hand limit exist कर जाए, राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट कर जाए, पर दोनों बराबर ना हो, such type of discontinuity is known as a first kind discontinuity. For example यहां पे देखिए, जब x की वैल्यू लेस देन जीरो है तब हमारे पास माइनस वन है, बराबर पे जीरो है और ग्रेटर देन जीरो पे वन आ रहा है, राइट। तो आप देख रहे हो स्टूडेंट्स की लेफ्ट हैंड लिमिट जो आ रही है वो माइनस वन आ रही है, है ना, इसकी राइट हैंड लिमिट क्या आ रही है, वन आ रही है, और पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू, खैर पॉइंट से मतलब ही नहीं, क्योंकि जब right hand limit left hand limit के बराबर ही नहीं है तो मैं पॉइंट को देखने की जरूरत नहीं है। तो such type of discontinuity is known as a first kind discontinuity, right. बात करेंगे, <clears throat> वही कह रहा हूं, लेफ्ट हैंड राइट हैंड के बराबर नहीं हो रहा, राइट। नेक्स्ट बात करेंगे discontinuity of a second kind. इसमें discontinuity of second kind का मतलब ये होता है कि अगर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों ही एग्जिस्ट ना करें, राइट, ठीक है, ना तो ये एग्जिस्ट करे ना वो एग्जिस्ट करे, है ना, at a then f x has discontinuity of a second kind. मतलब यहां पे क्या होगा, देखो फर्स्ट काइंड में क्या होता है, दोनों एग्जिस्ट तो कर रहे हैं पर बराबर नहीं आ रहे, राइट। सेकंड काइंड में क्या होगा, दोनों एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे, राइट। तो such type of discontinuity is known as a second kind discontinuity, right. For example sine one by x at x is not equal to zero. सुन, हम जब इसकी लिमिट चेक करेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट, तो हम जानते हैं limit h tends to zero f zero plus h हो जाएगा, और जहां पर भी x वहां जीरो प्लस एच रखेंगे तो h tends to zero पे ये ऑसिलेट करेगा between minus one to one. So हम जानते हैं कि इसकी left hand left hand limit exist नहीं करेगी। इसमें जब हम इसकी राइट हैंड एग्जिस्ट नहीं करेगी, then हम बात करेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट, तो जहां पर भी एक्स है वहां पे जीरो माइनस एच रखेंगे, तो जीरो माइनस एच रखने पर भी कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं, साइन माइनस थीटा हो जाएगा और sine minus theta minus sine theta होता है, पर अल्टीमेटली हम यहाँ पे जो भी एच की वैल्यू जीरो रखेंगे तो ये माइनस वन से वन के बीच में ऑसिलेट करेगा, तो न तो लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट कर रही है न राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, तो ये फंक्शन जो होगा यहां पर इसकी discontinuity of a second kind होगा, राइट, है ना, वही कह रहा हूं, नाइदर नॉर एग्जिस्ट, राइट, है ना। बात करेंगे mixed discontinuity, है ना। mixed discontinuity का मतलब क्या होता है कि लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट कर जाए पर right hand limit does not exist हो, या राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट कर जाए left hand limit does not exist, मतलब कोई दोनों में से कोई एक एग्जिस्ट करे एक डज नॉट एग्जिस्ट हो, तो वो क्या हो जाएगी, फर्स्ट और सेकंड काइंड की मिक्स हो जाएगी, राइट। तो such type of discontinuity is known as a mixed discontinuity. क्या होगा, if a function has discontinuity of second kind at one side and on other other side a discontinuity of a first kind, or may be the discontinuity of fx has mixed discontinuity at x is equal to a। मतलब एक साइड तो हमारे पास सेकंड काइंड, सॉरी, एक साइड तो हमारे पास सेकंड काइंड हो, दूसरी साइड हमारे पास क्या हो, फर्स्ट काइंड हो, राइट।
तो such type of discontinuity is known as a mixed discontinuity, right. Example देखिए, x square where x is less than equal to zero और x is greater than zero। तो आप देख रहे हो लेफ्ट हैंड लिमिट पे हमारे पास जीरो रखने पर जीरो आ रहा है, है ना, पर राइट हैंड लिमिट रखने पर ये क्या आ रहा है, माइनस वन टू वन ऑसिलेट कर रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास लेफ्ट हैंड लिमिट तो एग्जिस्ट कर रही है, पर राइट हैंड लिमिट यहाँ पे क्या कर रही है, डज नॉट एग्जिस्ट करेगी। तो ये क्या होगा, mixed discontinuity होगी, right. So x is less than zero पर हम जानते हैं f x is equal to x square is continuous and x is greater than equal to zero, f x is equal to sine one by x has discontinuity of second kind. मतलब यहाँ पे एक्स स्क्वायर डिसकंटिन्यूअस तो नहीं होगा, लेस देन जीरो पे हमारे पास इसकी लिमिट क्या कर जाएगी, एग्जिस्ट कर जाएगी ना। तो लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट करेगी बट राइट हैंड लिमिट क्या होगी यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगी और यहाँ पे क्या होगा, ये सेकंड काइंड हो जाएगी, right. So f x has mixed discontinuity at x is equal to zero, right. तो इस तरह से हम करते हैं। इसमें एक, एक और एग्जाम्पल को समझने की कोशिश करते हैं कि क्वेश्चन देखिए आप, examine the discontinuity of f x at x is equal to zero. तो इसमें क्या करेंगे, आप जब भी ऐसा क्वेश्चन दे रखा है तो आपको इसको रिडिफाइन करना पड़ेगा, बिकॉज मॉड की बात करेंगे और मॉड एक्स को मैं आपको डिफाइन करके बता देता हूं स्टूडेंट। मॉड एक्स का मतलब क्या होता है, जब एक्स की वैल्यू माइनस एक्स होगी, जब एक्स क्या हो हमारे पास लेस देन जीरो, और एक्स होगी जब एक्स हमारे पास क्या हो ग्रेटर देन इक्वल, दोनों में से कहीं भी, भी हम ले सकते हैं, राइट। तो इसमें देखिए यहाँ पे जब x हमारे पास ग्रेटर देन जीरो होगा तो यहाँ पे मॉड x की वैल्यू क्या होगी हमारे पास x हो जाएगी, मतलब ये x माइनस एक्स हो जाएगा, राइट, और ये जीरो हो जाएगा, है ना, और जीरो हो जाएगा तो इसमें यहाँ पे इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, राइट। जब x लेस देन जीरो, हम जानते हैं लेस देन जीरो वाले केस में माइनस एक्स होगा, और जब ये माइनस एक्स होगा तो माइनस माइनस प्लस एक्स हो जाएगा, मतलब प्लस एक्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास टू एक्स और नीचे एक्स आ रहा, तो एक्स एक्स कैंसिल स्टूडेंट ये टू आ जाएगा और जीरो पे तो वैसे भी जीरो हो रहा, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये फंक्शन हमने रिडिफाइन कर दिया। अब हम देखेंगे इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट, तो स्टूडेंट लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब होता है जीरो से छोटा, और जीरो पे छोटा पे इसकी left hand limit, left hand जो लिमिट की वैल्यू वो क्या आ रही है, टू आ रही है। स्टूडेंट जीरो से बड़ा वो हमारे पास राइट हैंड लिमिट आएगी, इसकी वैल्यू जीरो आ रही है। हम देख रहे हैं यहाँ पे दोनों एग्जिस्ट तो कर रही है, है ना, एक हमारे पास क्या आ रहा है स्टूडेंट लेफ्ट हैंड लिमिट टू आ रही है, राइट हैंड लिमिट जीरो आ रही है, दोनों एग्जिस्ट कर रही है पर दोनों बराबर नहीं है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, discontinuity of a first kind होगा, राइट। तो इस टाइप से हम क्वेश्चंस को बहुत इजीली यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट ये मैंने आपको समझाया Discontinuity के बारे में कि Discontinuity होती क्या है और कितने टाइप की होती है। स्टूडेंट मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है यहाँ पे मैं बताऊंगा कि यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी क्या होती है और उस पर बेस्ड हम कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट ये मेरे लास्ट में वीडियोस है, ये जनरल एप्टीट्यूड की जो मेरी प्लेलिस्ट है नए चैनल पे, जहां पर मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूं। अभी थोड़ा सा कुछ वजह से मैं नहीं कर पा रहा हूं, बट अब बहुत जल्दी वहां पे शॉर्ट ट्रिक्स पे वीडियोस अपलोड करने वाला हूं। इसमें ये मेरा पुराना चैनल है जहां पर मैं हायर मैथ्स की वीडियोस अपलोड करता हूं, जहां पर ये real analysis की प्लेलिस्ट है, जहां पर मैंने काफी सारे वीडियोस real analysis पे अपलोड किए। सुनिए मेरे दोनों चैनल है, ये मेरा नया चैनल है जहां पर मैं IIT-JAM, CSIR NET और GATE पे काम कर रहा हूँ। और सुनिए मेरा पुराना चैनल जहां पर आप हायर मैथ्स के वीडियोस देख सकते हैं। सो स्टूडेंट कैसा लगा आपको मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching me, bye bye.